Jitin Prasad ji बहुत बहुत बधाई जीत की। आपका आकलन क्या कह रहा है, क्यों आए ये नतीजे और क्या अंदर से ये भी लग रहा है कि बहुत बहुत टाइम पर बस बदल ली?
धन्यवाद आपका। नहीं, बात यह है कि मैं देख सकता हूं कि जो प्रधानमंत्री जी का नेतृत्व रहा है देश भर में और प्रदेश में योगी जी का, और काफ़ी समय से देखते हुए आ रहा हूं, मैं विपक्ष में भी रहा हूं, जैसे आपने कहा, इस देश की जनता की आस्था उनके प्रति मैंने देखी है और आज जो परिणाम आ रहे हैं और प्रदेश की जनता का आशीर्वाद मिल रहा है, ये प्रधानमंत्री जी का नेतृत्व, उनकी विजन और हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री जी की मेहनत ये रंग ला रही है। और मैं कह सकता हूँ ये सिर्फ सत्ता का के लिए लड़ाई नहीं थी, ये इस देश की संस्कृति, संस्कार, सभ्यता, इसका संघर्ष था जिसका प्रतीक प्रधानमंत्री जी और योगी जी हैं।
जी। जितिन जी, अभी तक ये कहा जाता था कि राजनीति का मौसम पहचाने के पुरोधा अगर कोई थे तो स्वर्गीय रामविलास पासवान थे। अब क्या इस फहरिस्त में नाम Jitin Prasad का भी शामिल कर लिया जाए, मान ले हम लोग?
मौसम वैज्ञानिक Jitin Prasad.
नहीं नहीं, ये, ये तो आपका नहीं, मौसम वैज्ञानिक नहीं है। मैंने बड़े सोच विचार के बाद मैं इस निष्कर्ष पे पहुंचा था और मेरे लिए बड़ा, बड़ा मेरे लिए निर्णय था। और मैं ये स्पष्ट रूप से आज भी कह सकता हूं कि अगर इस देश में कोई सही मायने में कोई राष्ट्रीय दल है तो वो भारतीय जनता पार्टी है और अब कोई राष्ट्रीय दल है नहीं।
Jitin Prasad ji, ब्राह्मणों को लेकर चुनाव से पहले बड़ी बातचीत चल रही थी कि BJP से खफा दिख रहे हैं ब्राह्मण। आप वहां पर गए, लगा कि इसीलिए लिया गया है क्योंकि एक बड़ा ब्राह्मण चेहरा वहां पर पहुंच रहा है, तो कितना योगदान अपना वहां पहुंचने का इस जीत में दे रहे हैं आप?
इस योगदान का आकलन तो आप करिएगा, मगर मैं ये कह सकता हूं कि विपक्ष के ये भ्रामक, भ्रामक प्रचार था कि ब्राह्मण वर्ग नाराज है। एक तरफा ब्राह्मण समाज का वोट भारतीय जनता पार्टी को पड़ा है, पिछली बार से भी ज्यादा पड़ा होगा। और, और सिर्फ ब्राह्मण वर्ग नहीं, ये सर्व समाज, सबको across caste lines Bharatiya Janata party को समर्थन मिला है और रुझान बता रहे हैं। और ये रिकॉर्ड है, आप समझिए, जो कभी नहीं हुआ Uttar Pradesh में, वो अब हो रहा है मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में। और इसमें जो रणनीति रही वो राष्ट्रीय अध्यक्ष और गृह मंत्री अमित शाह जी की भी रही, तो वो सफल हो रही है।
जितिन जी, जितिन जी एक आखिरी प्रश्न आपसे पूछ रहा हूं, क्योंकि आपने उस, उस पार्टी को बहुत लंबा समय दिया अपने जीवन का, कांग्रेस पार्टी को।
तो दोबारा रिपीट हो रही है सरकार जो यूपी में कभी नहीं हुई।
पांच में से चार राज्य आप जीत रहे हैं, एक में कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया, पंद्रह सीट पर आ गई है। क्या कुछ कांग्रेस में बदलेगा, आपका अनुभव क्या कहता है?
नहीं, ये तो मुझे नहीं मालूम, ना मैं वहाँ उस पार्टी का सदस्य हूँ, ना मैं उनके बारे में, उनकी अंदरूनी रणनीति के बारे में कुछ बता सकता हूँ। मैं इतना ही कह सकता हूँ कि इस देश की जनता और कांग्रेस पार्टी के बीच में बहुत बड़ी खाई हो गई है और वो अब उनकी जो जनता की आकांक्षाएं हैं उसका अनुरूप का वो नहीं कर पा रही।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
बहुत बहुत।